का व्लॉग आप जैसे टाइटल देख के समझ ही गए होंगे, गुलाब की हालत बहुत ज़्यादा बुरी हो गई है, क्योंकि अब इनका जो है ग्रोइंग टाइम है, यानी कि ये सर्दियों में फूल देते हैं तो अब हमें इन्हें न्यूट्रिशन देना, इनकी कटाई छटाई रिपोर्टिंग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसको मैंने हटाया है बार बार गमलों को उठाना पॉसिबल नहीं होता, और जितने भी डिजीज़ है ना वो मेरे सारे पौधे में हो चुके हैं। आई मीन डायबैक, पीले पत्ते, न्यूट्रिशन की कमी, शक्कर, ओवर वाटरिंग, अंडर वाटरिंग, सारी की सारी चीज़ें फ़िलहाल इस गुलाब में सभी प्लांट्स में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है ही, घर ला के ख़राब हो जाता है। तो अगर आपने ख़रीदना ही है नया प्लांट तो आप अक्टूबर के टाइम पे अपने घर में ऐड कीजिए। अब आती है उसकी केयर बहुत अच्छे से करनी पड़ती है। और आप ये देख रहे हैं ये लंबा सा, ये मुझे शक्कर लगी तो मैंने ना इसको फटाफट से निकाल दिया, शक्कर आता है। बट उस सुंदर गार्डन की जो आ, कहते हैं ना बिहाइंड द सीन, तो वो ये है, क्योंकि जब तक हमारा गार्डन हम गंदा नहीं होगा तब तक वो साफ भी नहीं होगा। तो मैं हाथों हाथ ना क्लीन भी करती रहती हूँ। ये जित आपके पौधों में कांटे होते हैं तो अगर आप डस्टबिन में डालेंगे तो आपके जो कूड़े वाले भैया ना उनके हाथों में लग जाते हैं, तो अभी को निकाल दीजिए। और आप देख रहे हैं कि मेरे सारे गमले की जो सतह है, जो ऊपर का एरिया है, वो बिल्कुल क्लीन है।
तो चलिए आज के व्लॉग करते हैं शाम से शुरू। दोस्तों आज का व्लॉग आप जैसे टाइटल देख के समझ ही गए होंगे, गुलाब की हालत बहुत ज़्यादा बुरी हो गई है, क्योंकि अब इनका जो है ग्रोइंग टाइम है, यानी कि ये सर्दियों में फूल देते हैं, तो अब हमें इन्हें न्यूट्रिशन देना, इनकी कटाई छटाई रिपोर्टिंग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मेरे गुलाब की बहुत बुरी हालत हो गई थी, बरसात में इतनी ज़्यादा बारिशें हुई, गर्मियों में इतनी ज़्यादा गर्मी पड़ी, तो दोनों ही चीज़ें इनके लिए बहुत ज़्यादा ख़राब होती है। इनके लिए क्या दोस्तों, वो अति जो है वो किसी के लिए भी अच्छी नहीं होती है। तो इतनी ज़्यादा गर्मी में भी मेरे पौधे मरे और ज़्यादा से बरसात में भी मेरे पौधे मरे। और अब मैंने जो सोचा है इनकी ना आज जो है कटाई छटाई, इन्हें सारे न्यूट्रिशन वगैरह दे दूं, यानी कि खाद दवाई वगैरह सब, ताकि ये अपना ग्रोथ जो है वो स्टार्ट कर दे और सर्दियों में ढेरों सारे गुलाब दें। तो आप ये देख रहे हैं दोस्तों गुलाब की हालत कितनी बुरी हो रखी है, और अब मुझे लगता है कि ऐसी ही हालत सभी के घर में होगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा बारिश पड़ी है, बहुत ज़्यादा धूप पड़ी है, और मेरे से तो क्या हुआ है कि मैंने थोड़ा सा इन पे ध्यान नहीं दे पाई तो उनकी और बुरी हालत हो गई है। तो अब पहले मैंने सारे गुलाब के पौधे जो है ना वो सेंटर में ले आई, क्योंकि यहाँ पे नहीं हो पाता मेरे से। जैसे ही मैं एक के ऊपर एक करती हूँ ना मेरे हाथों में कांटे चुभ जाते हैं, क्योंकि गुलाब एक ऐसा पौधा है जिसमें बहुत सारे कांटे होते हैं और इतने नुकीले जो कि आपके हाथों में जख्म भी कर देते हैं। तो मैंने पहले कर दी इस पोर्शन की सफाई। ऐसे ही करती हूँ दोस्तों मैं ना अपने किसी एक प्लांट को लेके, इसके जो जितने भी वेरिएंट होते हैं सबको लेके बैठती हूँ। नेक्स्ट वीडियो किसकी करनी चाहिए ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। जो भी प्लांट आपको करना है, मेरे पास अगर वो प्लांट होगा तो उसकी केयर, उसको किस तरीके से इस तरीके इस टाइम पे केयर की जाए, वो सब मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो ये कर ली मैंने छट साफ़ सफाई, क्योंकि अभी जो है इसको मैंने हटाया है। बार बार गमलों को उठाना पॉसिबल नहीं होता, ओवर वेट से मेरी भी हाथों में प्रॉब्लम हो जाती है। तो मैंने जब इसको गमलों को उठाया ही था तो मैंने सोचा लगे हाथ इसकी सफ़ाई भी की जाए, स्टैंड्स वगैरह और थोड़ा सा नीचे का एरिया जो है वो अच्छे से क्लीन कर लिया। मिट्टी जम जाती है दोस्तों, डेली सफ़ाई होती है, बट वही है ना दोस्तों कि गमले हटा के सफ़ाई नहीं हो पाती है और कूड़ा जो है वो जम जाता है। बारिशों में कितना ज़्यादा पानी वगैरह होती है। गुलाब की जो मैं आज केयर बताने वाली हूँ ना दोस्तों, वैसे ही आप भी कर लीजिएगा। अगर आप चाहते हैं कि सर्दियों में ढेरों सारे गुलाब आपके गार्डन में महके, आपके गार्डन में ऐड हों, या आपका बगीचा हो या टेरेस गार्डनिंग हो, कुछ भी हो, तो अगर आप ये सब टिप्स फॉलो कर लेंगे ना तो आपके पास मुझे शायद ही कोई ऐसा सवाल होगा इस वीडियो को देखने के बाद जो कि आप मुझसे पूछोगे। मैंने आपकी सारी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन इस वीडियो में निकाल दिया है। इस वीडियो में हर एक गुलाब की आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है, क्योंकि वो जो जितने भी डिजीज़ है ना वो मेरे सारे पौधे में हो चुके हैं। I mean dieback, पीले पत्ते, न्यूट्रिशन की कमी, शक्कर, ओवर वाटरिंग, अंडर वाटरिंग, सारी की सारी चीज़ें फ़िलहाल इस गुलाब में सभी प्लांट्स में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है ही। तो चलिए सबसे पहले हम कर लेते हैं एक प्लांट से शुरू। सारे प्लांट्स मैंने इकट्ठे कर लिए क्योंकि सारे ही मेरे पास गुलाब हैं। कोई हाइब्रिड है, कोई नॉन हाइब्रिड है, कोई वाइट है, कोई पिंक है, मतलब मेरे पास अदर सारे ही कलर है। और मेरे गर्मियों में चार हाइब्रिड गुलाब के पौधे मरे जिनके इतने प्यारे कलर थे, इतने प्यारे थे, मैं आपको क्या बताऊँ। मार्बल एक रोज़ आता है, वो बहुत ही सुंदर आता है। मैंने फेवरेट पौधा था और मैंने कितनी दूर से मंगाया था वो पौधा मेरा ओवर, मतलब इतनी ज़्यादा हीट पड़ी तो वो पौधा मेरा ख़राब हो गया। और ज़्यादातर क्या होता है दोस्तों, जो हाइब्रिड वाले होते हैं ना वो ख़राब हो जाते हैं, जो हमारे देसी गुलाब होते हैं ना वो ख़राब नहीं होते हैं। और जैसा कि आपको पता होगा देसी गुलाब में खुशबू होती है और हाइब्रिड वाले में खुशबू नहीं होती है, मगर हाइब्रिड का साइज़ जो है वो बड़ा होता है और इसमें बहुत सारे कलर आपको मिल जाते हैं। तो आप ये देख रहे हैं गमला भी टूट गया है, इसकी मैं कुछ आपको इसी वीडियो में रिपोर्टिंग करना भी बताऊंगी। और वैसे मैं रिपोर्टिंग अभी साथ में नहीं करने वाली हूँ, बट ये गमला टूट गया था तो इसकी रिपोर्टिंग मैं कर लूँगी। रिपोर्टिंग और प्रूनिंग, हार्ड प्रूनिंग करने जा रही हूँ तो हम एक साथ नहीं कर सकते हैं। मैं जो जो पॉइंट आपको बता रही हूँ प्लीज़ उसे फॉलो कीजिएगा। अगर आप एक भी जो पॉइंट है वो छोड़ देंगे, यानी कि वीडियो को स्किप करके और आगे देखेंगे तो कोई ना कोई पॉइंट आपका रह जाएगा, जिससे कि क्या होगा, कोई भी कमी हो जाएगी तो आपका पौधा मर भी सकता है या उसमें कोई कमी हो सकती है न्यूट्रिशन की और आपका पौधा या आपका गुलाब उतनी अच्छी ग्रोथ नहीं करेगा। तो तभी कहती हूँ कि वीडियो को विदाउट स्किप किए देखा कीजिए। तो आप ये देख रहे हैं सारी कटाई छटाई कर दी, इसमें मैं हार्ड प्रूनिंग करने जा रही हूँ क्योंकि अभी गुलाब का कोई भी टाइम नहीं है गुलाब देने का। आपको जैसा पता ही होगा कि गुलाब जो है वो सर्दियों में फूल देता है, गर्मियों में उसमें छोटे छोटे से फूल आते हैं जो कि बहुत सुंदर नहीं लगते। तो इस टाइम जो है इनकी प्रूनिंग करना बहुत ज़रूरी है, चाहे आप सॉफ्ट कीजिए चाहे आप हार्ड कीजिए। अगर आपका न्यू प्लांट है तो आप सॉफ्ट प्रूनिंग भी कर सकते हैं और अगर आपका पुराना प्लांट है तो आप हार्ड प्रूनिंग कर सकते हैं। बट अभी कहूँगी अगर आप नर्सरी से पौधा अगर खरीदना चाहते हैं गुलाब का तो अभी फ़िलहाल मत खरीदिए, क्योंकि पौधे में जो वेदर है उसमें गर्माहट आई है, ऐसे में गुलाब जो है घर ला के ख़राब हो जाता है। तो अगर आपने ख़रीदना ही है नया प्लांट तो आप अक्टूबर के टाइम पे अपने घर में ऐड कीजिए। अक्टूबर एक बेस्ट टाइम है जब आप अपने गुलाब को ऐड कर सकते हैं। ये मेरे ऊपर पुराने प्लांट है तो इन्हें मैं न्यूट्रिशन देने जा रही हूँ। आप देख रहे हैं कुछ इस टाइप से भी हो जाता है। हमारी दो ब्रांचेस होती हैं गुलाब की, एक ब्रांचेस इस तरीके से ख़राब हो जाती है, तो उसे निकालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो इसकी वजह से हमारा जो अच्छा मेरी जो टहनी है वो भी ख़राब हो जाती है, उसमें फंगस लग जाएगी। तो ये देखिए एक ऐसी प्रॉब्लम भी हो जाती है कभी कभार गुलाबों में। तो मेरे गुलाब में ना सारी प्रॉब्लम हो रखी है फ़िलहाल, मैं जो है ध्यान नहीं दे पाई और कुछ तो गर्मी और पानी की वजह से ज़्यादा ये ख़राब भी इस तरीके से हो गए हैं। और आप ये देखिए इस तरीके से मैंने तीन चार गमलों की जो है वो प्रूनिंग कर ली है। और अभी मैं आपको और अच्छे से बताना चाहती हूँ। ये देखिए पीले पत्ते सभी के पास होते हैं, ये ब्राउन पत्ते इन्हें निकाल दीजिए, ये निकालना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो और भी आपके पौधे में फंगस लग जाती है। ये क्या होता है दोस्तों, ओवर वाटरिंग या अंडर वाटरिंग से हो जाता है। अगर आपका पौधा हाइब्रिड वाला है तो थोड़ा सा ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है, उसकी केयर बहुत अच्छे से करनी पड़ती है। और आप ये देख रहे हैं ये लंबा सा, ये मुझे शक्कर लगी तो मैंने ना इसको फटाफट से निकाल दिया। शक्कर आपको पता ही होगा सात पत्ते वाली होती है, जो कि एकदम से हाइट पकड़ती है। ये देखिए सात पत्ते हैं ना इसमें, और ये ना आपके जो आपका पौधा है ना उससे थोड़े इसके पत्ते जो हैं वो अलग होते हैं, डिफरेंट होते हैं अगर आप ध्यान से देखेंगे तो। इसे जड़ से हटा दीजिए और वहाँ पे फंगिसाइड पाउडर लगा दीजिए। मैं बहुत बार वीडियो में शेयर करती हूँ कि शक्कर जो है आपके पौधे की ग्रोथ को बिल्कुल रोक देती है और ये अपनी ग्रोथ इतनी तेज़ी से बढ़ाती है तो आपको लगेगा मेरा पौधा जो है वो इतना बड़ा हो गया, मगर उसमें गुलाब नहीं आएंगे। तो ये देखिए मैंने शक्कर को भी निकाल दिया और आप ये देखिए पीले पत्ते थे तो इनको भी निकाल दिया, काले पत्ते वगैरह उनको भी निकाल दीजिए, ब्राउन पत्ते उन्हें भी निकाल दीजिए। और सूखी डंडियाँ अगर आपके पौधे में, जैसे आप ये देख रहे हैं इसको डायबैक की प्रॉब्लम कहते हैं, तो ये पौधा अगर धीरे धीरे करके पूरे पौधे को ख़राब कर देगा अगर आप ये सूखी डंडियाँ नहीं निकालेंगे, तो इन्हें निकालना भी बहुत ज़रूरी है। अब हम कर लेंगे प्लांट प्लांट की गुड़ाई, यानी कि ऊपर की जो मिट्टी है उसको कर लेंगे ढीली। खुरपी से कर लीजिए, फॉक से कर लीजिए, जो आपके पास टूल है आप उससे कर लीजिए, जिससे क्या होगा एयर सर्कुलेशन बना रहेगा और आप अपने प्लांट्स को जो भी न्यूट्रिशन देंगे वो तुरंत से मिलेगा। ये आप देख रहे हैं पूरा पौधा खराब हो गया है। मैं कह रही हूँ ना मेरे बहुत सारे गुलाब मरे हैं। मेरा ये हाइब्रिड पौधा है गुलाब का और आपको पता ही है हाइब्रिड वाला महंगा भी आता है, डेढ़ सौ रुपये का ये पौधा था और ये मेरा ख़राब हो गया। इसे मैंने बाहर निकाल दिया, पॉट खाली हो गया। तो ऐसे मैंने ये जगह को क्लीन किया और आप हाल देखिए गार्डन का। कहते हैं ना कि कविता का गार्डन बहुत सुंदर रहता है, बट उस सुंदर गार्डन की जो आ, कहते हैं ना बिहाइंड the scene, तो वो ये है, क्योंकि जब तक हमारा गार्डन हम गंदा नहीं होगा तब तक वो साफ भी नहीं होगा। तो मैं हाथों हाथ ना क्लीन भी करती रहती हूँ। ये जितने भी पत्ते आपको दिख रहे हैं इसके साथ मैं करने वाली हूँ ये ब्लैक पॉलीथिन में इसको पैक।
आपको दोस्तों यही करना है, गुलाब के पौधों में कांटे होते हैं तो अगर आप डस्टबिन में डालेंगे तो आपके जो कूड़े वाले भैया ना उनके हाथों में लग जाते हैं, तो इसलिए आप उसको ब्लैक पॉलीथीन में अच्छे से बंद कर दीजिए ताकि उन्हें स्पेशली बोल भी दीजिए कि इस पॉलीथीन में कांटे वाले पौधे हैं, यानी कि गुलाब, आप ध्यान से करिए। तो इस तरीके से मैंने इसको पॉलीथीन में बंद कर दिया ताकि उन्हें भी कोई नुकसान ना हो, क्योंकि इसके गुलाब के जो कांटे होते हैं वो बहुत पैने होते हैं। अब आई दोस्तों रीपॉटिंग की बारी। रीपॉटिंग मैं नहीं करना चाहती थी, एक हफ्ते के बाद करूंगी, वो भी आपके साथ शेयर करूंगी। मगर ये जो प्लांटर है मेरा टूट गया था, तो मैंने ना इसको इस बार चौदह इंची का गमला दिया है। मैं देखना चाहती हूँ कि बारह इंची में ज़्यादा अच्छे से पौधे का जो साइज़ है, मतलब गुलाब का जो साइज़ है वो अच्छा आता है या बारह इंची में। वैसे तो चौदह इंची में ही गुलाब का साइज़ बड़ा आएगा, बट मेरे पास ये गमला भी खाली पड़ा हुआ था तो मैंने इसमें इसको अप, मतलब जो है ट्रांसफ़र कर दिया। और आप ये देखिए मैं इनको क्या देने जा रही हूँ, वर्मी कंपोस्ट, नीम खली, टी लीव्स, जिससे कि इसमें जो है एसिडिक सॉइल बन जाए और ये बहुत अच्छे से ग्रोथ करें, ठीक है ना। वर्मी कंपोस्ट अभी हम इनको सॉलिड खाद देंगे, हम इनको लिक्विड खाद नहीं देंगे। हाँ, पंद्रह दिन बीस दिन बाद हम इनको लिक्विड खाद देना है। तो हमने प्लांट्स की कर ली थी गुड़ाई, प्लांट्स की कर ली कटाई छटाई। अगर आपके होल बंद है तो आप होल भी ठीक खोल दीजिए और ब्राउन पत्ते, सूखे पत्ते, सूखी डंडियाँ सभी को निकाल दीजिए। और आप देख रहे हैं कि मेरे सारे गमले की जो सतह है, जो ऊपर का एरिया है, वो बिल्कुल क्लीन है। गुलाब के पौधे को ऊपर से क्लीन रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो आपके पौधे में फंगस लग जाती है। तो ये देखिए सारे जो है मैंने खाद इकट्ठे बना ली थी और वो मैंने दो दो तीन तीन मुट्ठी गमले के अकॉर्डिंग इन सबको दे दी। जितने भी मेरे गुलाब के पौधे थे, लगभग सात हैं, छः सात पौधे थे, तो सबको दे दिए। इस बार मेरे चार पाँच पौधे मर भी गए हैं, तो ये दोनों पौधे जो है मैंने सबको दे दी। मेरे सारे हैं बहुत पुराने पुराने, तीन तीन साल पुराने, तीन साल, चार साल, दो साल, अलग अलग उसके हैं। कुछ कटिंग से भी उगा रखे हैं। इसमें वाइट, पिंक, रेड और आपका बहुत अच्छे अच्छे डार्क पिंक भी है, बहुत सारे गुलाब हैं। और आप ये देख रहे हैं अब इनको देना है हमने अच्छे से वाटर। इसमें मैंने एप्सम सॉल्ट और सीवीड फर्टिलाइजर मिला दिया, तो हमारा जो समुद्री जितने भी हमारे न्यूट्रिशन होते हैं वो सारे हमारे पौधों को मिलेंगे। और एप्सम सॉल्ट जो है पत्तों को न्यू ग्रोथ को लाने में हेल्प करता है और आपके पौधों को अच्छे से ग्रोथ करने के लिए हेल्प करता है। तो मैंने इन सबको दे दिया। प्लांट अगर स्ट्रेस में जाएगा तो भी एप्सम सॉल्ट आपको बचाता है आपके पौधों को। अब आप जो देख रहे हैं ना, ये है स्पेशल टिप्स, आपको कोई नहीं बताएगा, बट मैंने आपके साथ शेयर करी है क्योंकि आपका प्लांट खराब ना हो जाए। आप ये देख रहे हैं जो ओपन एरिया हमने कट किया था, उसके ओपन एरिया में हम साफ का फंगीसाइड लगा देंगे। उसके बाद अभी वैसे ज़रूरत नहीं थी, ये ज़्यादा गर्मी की प्रॉब्लम में लगाते हैं, बट फिर भी दोस्तों अगर हम ऐसा कर लेंगे तो हमारा प्लांट खराब नहीं होगा। अगर ओपन पार्ट रहता है उसमें फंगस लग जाती है, पानी, हवा, धूल, मिट्टी से, इसलिए इसके ओपन एरिया में जो जो कट करा था वहाँ पे हमने साफ का फंगीसाइड लगा देना। ये नहीं है तो हल्दी भी लगा सकते हैं, एलोवेरा जेल भी लगा सकते हैं। तो सभी पौधों में आप ये देख रहे हैं छः सात आठ नौ, नौ पौधे हैं मेरे पास गुलाब के, सबको मैंने अब ये न्यूट्रिशन दे दिया, कटाई छटाई कर दी, जितनी भी खराब पत्ते सब थे निकाल दिए मैंने। तो ये काम करना ना बहुत ज़रूरी था, काफ़ी टाइम से डिले हो रहा था।
तो दोस्तों, इस वीडियो में मेरी आवाज़ म्यूट हो गई। बस यही बोलना चाहती थी कि गार्डनिंग जो है ना, बहुत हार्ड वर्किंग वाली जो है ना चीज़ है। मतलब अगर इसमें हार्ड वर्क भी कहोगे, हार्ड वर्क तो होता ही है, बहुत छोटी मोटी चीज़ नहीं है और हर किसी के बस का भी नहीं है। बहुत मेहनत होती है गार्डनिंग में, जो कि आप देख रहे हैं मेरा सुबह की पूरी एक्सरसाइज लग समझ लो यही हो गई है इस बार। वैसे मैं मॉर्निंग में आके एक्सरसाइज करती हूँ, बट आज मैंने सोचा इसी को कर लूँ, यही मेरी एक्सरसाइज है। बहुत खुश थी मैं, मैंने इसको ग्रीन नेट के नीचे रख दिया, आप भी इसको सेमी शेड के नीचे रख दिया। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी ज़रूर देखिएगा और शेयर भी कीजिएगा।